अज हमारे यूट्यूब चैनल की सीरीज लेसर नोन स्पाइसस अफ इंडिया में हम कश्री के बारे में जानेंगे यह जो सामने प्लेट में है यह कश्री ही है ड्राइ कश्री वैसे तो कश्री ना तो स्पाइस है और ना ही कोई हर्ब परन्तु यह एक फल और सब्जी के बीच की खीरे की फैमिली की सब्जी है यहां मैं कश्री को सब्जी इसलिए कह रही हूँ हूँ क्यूंकि इसे सब्जी की तरह पका कर भी खाया जाता है इसका बोटानिकल नेम क्यूकिमस केलोसस है और यह खेतों में खुद भाखुद उगाती है यानि कि उसको उगाने की जरुद नहीं पड़ती यह ऐसे जिसे खरपतवार या वीड उगते हैं खेतों में वैसे उग जाती है यह भारत में उत्तर पश्चिमेरिया में जैसे राजिस्तान, हर्याना, डेली, अन्सियार और उत्तर प्रदेश में बड़ी आसानी से आपको केतों में दिख जाएगी इस मौज़र में कश्री आपको दिखने में छोटा बहुत छोटा खरबूज या तरबूज जैसे दिखता है कई बार इसका रंग हरा होता है और कई बार हलका पीला होता है तो आप जब इसे देखेंगे आपको लगेगा कोई आप मिनियेचर तरबूज या करबूज देख रहे हैं वैसे कश्री में बहुत अधिक पौश्टितत्व होते हैं कश्री में प्लांट प्रोटीन और बहुत अच्छी मात्रा में एंटि- आपसिडेंट होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक शम्ता को बढ़ाते हैं और कच्री का इस्तमाल राजिस्थान में इसे सुखा कर किया जाता है जैसे इस प्रेट में दिख रहा है ये राजिस्थान से ही मंगाया गया है कच्री बड़ी आसानी से डेली एंसियार अब भी मिल जाती है राजिस्थान में इसका उपयोग भोजन में खटास पैदा करने क ले किया जाता है यानि कि इसको अमचूर की जगह इस्तमाल किया जाता है कच्री एक बहुत ही अच्छा मीट टेंडराइजर भी है आई होब कच्री के बारे में मेरी इंफोर्मेशन आपकी एवरी डे लाइफ में एक नया स्वाथ जरूर आएगी अब मिलते हैं अगले हफते एक नई लेसर नोन स्पाइस ऑफ इंडिया के साथ थैंक्स फॉर वाच्छिंग